Hi guys, welcome to my YouTube channel expert Ankit. तो गाइज आज का अपना वीडियो है फेज़ टू के बारे में जानना, ठीक है। एयरफोर्स का एग्जाम आपने क्वालिफाई कर लिया, ठीक। उसके बाद आपका फेज़ टू होता है, ठीक है। उसमें फेज़ टू में पूरी प्रोसेस जानेंगे, सुबह से लेकर शाम तक पूरी क्या प्रोसेस है, ए टू जेड जानेंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो वीडियो आपको पूरा देखना है आपके काम के, ठीक है, स्किप नहीं करना, ठीक। इसमें ए टू जेड जानकारी मिलेंगे आपको, कोई भी पॉइंट छोड़ा नहीं जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले होता है कि जैसे साढ़े पाँच बजे आपकी रिपोर्टिंग होती है, ठीक है। तो साढ़े पाँच बजे आपको सबसे पहले रिपोर्ट करना है, ठीक। जैसे जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको ज़रूरी लेकर जाना है, जो कि आपके एडमिट कार्ड में से होंगे, ठीक है। क्या क्या ले जाना है, पेंसिल, रबर, इरेजर, स्टेपलर वगैरह जो सामग्री है पहनने के लिए, रेस करने के लिए जो भी कपड़े हैं। उसके बाद है आपके डॉक्यूमेंट्स, वो सब कुछ लेकर जाना है आपको, ठीक है। क्या क्या लेकर जाना है डॉक्यूमेंट्स वगैरह, और उसका भी एक अलग से वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से जाकर ज़रूर देखें। इसमें अपन फेज़ टू के बारे में पूरा डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको रिपोर्ट करना है साढ़े पाँच बजे, ठीक है। साढ़े पाँच बजे आपको रिपोर्ट करना है। उसके बाद है कि जैसे आपने रिपोर्ट किया, ठीक है, जैसे आपकी आईडी देखकर आपको रिपोर्टिंग करवा लिया, ठीक है। उसके बाद में आपको अं-, अंदर दो हैंगर होंगे, ठीक है। एक इधर हैंगर होगा, दूसरा इधर हैंगर होगा, ठीक है। हैंगर मतलब यहाँ पर चेयर रखी होंगी, ठीक है, और चेयर पर चेस्ट नंबर लिखे होंगे, चेस्ट नंबर, ठीक है। तो इस हिसाब से आपको अपने चेस्ट नंबर के हिसाब से बैठ जाना और वहाँ पर चेस्ट का वो लगा हुआ, ठीक है, चेस्ट पर लगाने का, ठीक। तो वो आपको वहाँ पर लगा लेना है अपने चेस्ट नंबर। उसके बाद है कि आपका सब कुछ होने के बाद, बैठने के बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाएगा, ठीक है। जो भी आपसे डॉक्यूमेंट्स मंगाए गए हैं वो आपके वेरिफिकेशन होंगे, ठीक है। तो आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स ले जाना है, जो भी नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, पूरे डॉक्यूमेंट्स ले जाना है। उसके बाद है कि P F T first and P F T second, जैसे आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ, वो थोड़ी बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो जैसे टू कॉपी नहीं है तो जैसे वो वहाँ पर प्रोवाइड करा देते हैं, लेकिन ऐसे नहीं है कि जो मेन डॉक्यूमेंट्स है वो आप ना लेकर जाइए, ठीक है। तो उसके बाद है कि फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हुआ कंप्लीट, उसके बाद होता है आपका पी एफ टी, ठीक है। पी एफ टी में दो पार्ट है, एक तो पी एफ टी फर्स्ट बोलते हैं, एक होता है P F T second, physical fitness test, ठीक है, फर्स्ट और फिजिकल फिटनेस टेस्ट सेकंड। तो सबसे पहले बात करते हैं पी एफ टी फर्स्ट की। तो पी एफ टी फर्स्ट में क्या इंक्लूड है, इसमें है रनिंग। रनिंग कितनी होगी, एक पॉइंट सिक्स किलोमीटर की होगी, जो कि साढ़े छः मिनट में होगी, ठीक है। साढ़े छः मिनट में आपको कंप्लीट करनी है एक पॉइंट छः किलोमीटर रेस, ठीक है। आपको रनिंग, अगर आप रनिंग में पास हो जाते हो, ठीक है, तो आपको पी एफ टी सेकेंड के लिए वो क्वालिफाई करेंगे, अन्यथा आपको घर पर भेज दिया जाएगा, ठीक। तो पी एफ टी फर्स्ट है, आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी है, किसके लिए, पी एफ टी सेकेंड के लिए। उसके बाद है कि जैसे एक पॉइंट छः किलोमीटर मतलब सोलह सौ मीटर जो आपकी दौड़ होती है साढ़े छः मिनट में, तो जैसे ये जैसे इतना बैच हो गया, ठीक है, जैसे डेढ़ सौ बच्चे वो एक साथ भगा रहे हैं, ठीक। तो एक बंदा यहाँ पर है, एक लास्ट में, ठीक है। तो पूरी टाइमिंग रखते हैं, जब तक ये लास्ट वाला बंदा लाइन, जैसे यहाँ से ये लाइन है, ठीक है, तो जब तक ये लास्ट वाला बंदा ये लाइन क्रॉस नहीं कर देता तब तक वो टाइमिंग स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये सीन रहेगा उनका टाइमिंग स्टार्ट करने का। और जैसे होता क्या है कि जैसे साढ़े छः मिनट है तो पाँच से दस सेकंड वो आपको ज़्यादा दे सकते हैं, बस इससे ज़्यादा कुछ और नहीं होगा, ठीक है। वो आपकी पाँच से दस सेकंड की हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सीन है। उसके बाद अगर आप पीएफटी फर्स्ट क्वालिफाई कर लेते हो तो उसके बाद होगा PFT second, physical fitness test second. उसमें क्या होगा, जैसे आपने रेस क्वालिफाई कर लिया, ठीक है, रेस क्वालिफाई कर लिया, उसके बाद आपको जैसे दस से पंद्रह मिनट दी जाएंगी, मतलब आप बिल्कुल एकदम हेल्थी महसूस कर लोगे, थकावट थोड़ी कम हो जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद ऐसे नहीं है कि आपका रेस करवाते ही हाथों हाथ आपका पुशअप निकलवा लेना, नहीं। इसमें सीन क्या होगा कि जैसे आपको बीस मिनट का गैप मिल जाएगा कम से कम, ठीक है, तो आप अपना आराम से कर लोगे, ठीक है। तो उसके बाद बीस मिनट बाद आपकी क्या होंगी, पुशअप होंगे। पुशअप कितनी होंगी आपको पता है, दस होंगी, ठीक है। तो इसमें आपको एक मिनट में दस पुशअप्स करनी है, ठीक है। उस हिसाब से वो होल्ड करवाएंगे आपको। जैसे किसी में तो आपको छः सेकंड होल्ड करवा लिया, किसी में पाँच सेकंड, किसी में होल्ड नहीं करवाया, उस हिसाब को से उनको एक मिनट में दस करवानी है। अब वो कितना भी टाइमिंग रख सकते हैं, आपको सात सेकंड होल्ड रख लिया, आठ रख लिया, किसी में एक सेकंड रख लिया, इस हिसाब से करना है। लेकिन आपको पूरी एक मिनट में दस पुशअप निकलवानी है उनको, ठीक। उसके बाद हो गया पुशअप करते वक्त भी ध्यान रखना, वो आपको इंस्ट्रक्शन देंगे कि किस हिसाब से आपको पुशअप निकालने हैं। ऐसे नहीं है कि जैसे क्या हो रहा, हाथ खूब फैला रखे हैं, पैर फैला रखे हैं, वो वहाँ पर इंस्ट्रक्शन देंगे, उस हिसाब से पुशअप निकालने हैं। उसके बाद है सिटअप। सिटअप आपको दस निकालनी है, ठीक है। सिटअप आपको दस निकालनी है, वो भी वहाँ पर इंस्ट्रक्शन देंगे किस हिसाब से। यहाँ पर आपको कुछ और सिखाया जाता है, जैसे अलग अलग सीन पर, जैसे हर कहीं अलग अलग होता है इसका सिटअप का सीन पर, क्योंकि इसमें कई बार क्या होगा, गर्दन पर हाथ लगवा कर निकलवा लेते हैं, कई बार हाथों को फैला, हाथों को सामने करके निकलवा लेते हैं, ठीक है। उनका एक अलग सीन होता है, लेकिन दस सिटअप होंगी, ठीक है, वो भी एक मिनट में करनी होंगी आपको, ठीक, ये सीन है। उसके बाद है स्क्वाट्स, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जैसे आपको बीस करने पड़ते हैं, ठीक है, ये भी एक मिनट में करने पड़ते हैं, इस हिसाब से आपको बीस में भी होल्ड कर सकते हैं। जैसे आप उठक बैठक लगा रहे हो, ठीक है, तो आपको बीच में होल्ड कर दिया इस हिसाब से, लेकिन आपको एक मिनट में कंप्लीट करने हैं, ठीक, स्क्वाट्स, उस हिसाब से वो टाइमिंग रखेंगे। सबसे पहले पुशअप हो गई, उसके बाद सिटअप, उसके बाद स्क्वाट्स। जैसे पुशअप तो रनिंग करने के बाद होगा, सिटअप और स्क्वाट्स आगे पीछे होते रहते हैं, ठीक है। तो ये सहन था किसका, पीएफटी सेकंड का। अगर आप पीएफटी, इसमें क्या है, पुशअप का सीन बता देता हूँ मैं। जैसे अगर आपसे दस पुशअप निकलवाए, ठीक है, उन्होंने, और अगर आपसे गलती से नहीं हो पाई, जैसे ठीक उठा देते हैं, चेस्ट नंबर बोल देते हैं इतना, जैसे ट्वेंटी फाइव खड़ा हो जाओ, ठीक, तो उस हिसाब से अगर आपकी पुशअप नहीं निकल पाती है फर्स्ट टाइम, तो दूसरी टाइम भी चांस देते हैं, ठीक है। अगर आप फर्स्ट टाइम नहीं कर पाते तो दूसरी टाइम आपको अच्छे से करना है, ठीक है, दूसरा टाइम भी मौका देता है। ऐसे ही सिटअप में भी देते हैं, ऐसे ही स्क्वाट्स में मौका देते हैं, लेकिन इसमें और इसमें तो कोई बाहर नहीं होता। लेकिन जैसे पुशअप में क्या होता है, कई लड़कों से निकलती नहीं है तो बाहर हो जाते हैं, लेकिन उनको एक चांस और दिया जाता है। सीन क्या होता है कि अगर आप दूसरे चांस में भी रह जाते हो, अगर आपके लक अच्छे हैं तो आपको बाई चांस तीसरा लक चांस मिल सकता है, लेकिन पॉसिबिलिटी केवल इतनी नहीं है। जैसे इसके फर्स्ट सेकंड चांस की तो अबाउट 99% है कि आपको सेकंड चांस दिया जाएगा, लेकिन थर्टी थर्ड चांस की केवल पचास परसेंट है, ठीक है। तो ये था किसका सीन, पीएफटी फर्स्ट और पीएफटी सेकंड का। और इसमें पुशअप क्लियर होंगी तभी आप सिटअप, जैसे अब आपको पुशअप में जैसे पहला चांस दिया आप उसमें फेल हो गए, दूसरा दिया उसमें हो गई, फिर उसमें क्या कि आप उससे आउट हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद सिटअप के लिए आप क्वालिफाई नहीं होते, कि ऐसे नहीं है कि आप पुशअप में आउट हो गए सिटअप और स्क्वाट्स करेंगे, नहीं, आप वहीं से भेज दिए जाते हो। ये था P F T first, P F T second. उसके बाद क्या होता है कि आप जैसे वहीं उस हैंगर में वापस आ जाते हो जहाँ पर आपको बैठाया गया था। वहाँ आने के बाद आपको बोल दिया जाता है कि अभी आपका अडेप्टेबिलिटी टेस्ट होगा थोड़ी देर में, ठीक है। आने के बाद आपको पाँच से दस मिनट बाद आपके अडेप्टेबिलिटी टेस्ट फर्स्ट और अडेप्टेबिलिटी टेस्ट सेकंड होता है, ठीक है। वो क्या होता है मैं बता देता हूँ, ठीक। सबसे पहले अडेप्टेबिलिटी टेस्ट फर्स्ट में क्या होता है, डी एफ टी और एस आर टी होता है। डी एफ टी मतलब dynamic fector test जो कि इंग्लिश का टेस्ट है, और एस आर टी है situation reaction test जो कि साइकोलॉजी टेस्ट है, ठीक है। इसमें क्या होता है ये बता देता हूँ। डी एफ टी टेस्ट होता है dynamic fector test जो कि लास्ट इंटेक्ट से जुड़ा है। इसमें आपके बीस क्वेश्चन होंगे इंग्लिश के जो कि आपको पंद्रह मिनट में करने हैं, और इस पेपर का लेवल क्या होता है एकदम ईजी होता है, ठीक है। उसके बाद है S R T. S R T होता है situation reaction test, psychology के क्वेश्चन होता है फोर्टी फाइव और आपके थर्टी मिनट में अटैम्प्ट करने होते हैं। और दूसरा फैक्ट क्या होता है कि एस आर टी के सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करना ज़रूरी होता है। अगर एक भी क्वेश्चन आप अटैम्प्ट नहीं किए तो आपके निकलने के चांस नाइन्टी नाइन परसेंट है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि जैसे डी एफ टी और एस आर टी हो गई, ठीक है, आपकी कंप्लीट हो गया टेस्ट दोनों। उसके बाद आपका जैसे रिजल्ट अनाउंस होगा, जैसे उनको कितना भी टाइम लग सकता है बच्चों के हिसाब से, कितनों की रिपोर्टिंग है। जैसे मान लिया मैं कि थर्टी मिनट लग गई, ठीक है, उनको रिजल्ट अनाउंस करने में। उसके बाद वो आएंगे, ठीक। उसके बाद वो चेस्ट नंबर बोलेंगे, जैसे जैसे एस आर टी में ज़्यादा बंदे नहीं निकलते, एस आर टी और डी एफ टी में जैसे सात से आठ स्टूडेंट मान लिया मैक्सिमम, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आपको रिजल्ट अनाउंस कर दिया और जो बच्चे फेल हैं उनका चेस्ट नंबर बोलेंगे और बाहर ले जाएंगे, ठीक है। तो उनको वो यहाँ तक पहुँचे हैं, ठीक है, एस आर टी तक वो पहुँच गए, अडेप्टेबिलिटी टेस्ट तक, तो उन्होंने बहुत हार्डवर्क किया होगा। तो ये इस बात को ध्यान में रखते हुए क्या करते हैं कि उनका रेस्पेक्ट करते हैं, जैसे उनको टी शर्ट दे दिया और उनको मोटिवेट करके घर भेज दिया जाता है, ठीक है। तो ये सीन होता है फेल स्टूडेंट के साथ। उसके बाद क्या होता है कि आपका अगर जैसे ये, ये हो गया अडेप्टेबिलिटी टेस्ट फर्स्ट कंप्लीट हो गया, उसके बाद रिजल्ट अनाउंस हो गया, या तो क्या करते हैं जैसे आपका अडेप्टेबिलिटी टेस्ट फर्स्ट हुआ, उसके बाद वो जैसे रिजल्ट बना रहे हैं, इतने आपको लंच कर ब्रेकफास्ट का टाइम है तो आपको ब्रेकफास्ट करने के लिए भेज दिया, या फिर अगर आपको रिजल्ट अनाउंस करने के बाद अगर आपको भेजा जाता है तो लंच टाइम हो जाता है, ठीक है, फिर लंच के लिए भेज दिया, तो टाइमिंग होता है, मतलब लंच ब्रेकफास्ट की वहाँ पर फिक्स टाइमिंग नहीं होती। कई बार होता क्या है कि जैसे S R T D F T के जब रिजल्ट बन रहा होता है उस टाइम आपको भेज दें, उस टाइम ब्रेकफास्ट, और जब आपका रिजल्ट वगैरह सुनाने के बाद अगर वास्ते हो तो लंच का टाइम हो जाता है, ठीक है। तो ये सीन होता है।
लंच और ब्रेकफास्ट करने के बाद आपको अडेप्टेबिलिटी टेस्ट सेकंड के लिए बुलाया जाता है, जो कि क्या है, मेन है, वो होता है ग्रुप डिस्कशन, ठीक है। अडेप्टेबिलिटी टेस्ट सेकंड किसको बोलते हैं, एयरफोर्स में जो ग्रुप डिस्कशन होता है उसको, ठीक है। जैसे इसमें क्या सीन होता है, जैसे आपको वो तो पता है ग्रुप डिस्कशन में पंद्रह पंद्रह का बैच बनाया जाता है, उसके बाद सबको एक एक मिनट तो वो दी गई बोलने के लिए, और दस से पंद्रह मिनट वो ग्रुप डिस्कशन, तो ठीक है, पंद्रह और पंद्रह तीस मिनट, लेकिन मैक्सिमम फोर्टी फाइव मिनट होता है, ठीक है, ग्रुप डिस्कशन। ये हो गया adaptability test second. Group discussion में पूरा सीन क्या होता है उसका लिंक वीडियो अलग से है, ठीक है, अगर इसमें बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। तो होता है उसके बाद होता है अडेप्टेबिलिटी टेस्ट सेकंड, जिसमें क्या होता है ग्रुप डिस्कशन होता है, अबाउट ज़्यादा से ज़्यादा फोर्टी फाइव मिनट का होता है, ठीक है। ये सीन हो गया। जैसे पंद्रह पंद्रह का ग्रुप बना रहे हैं, जैसे दो है, ठीक है, तो जैसे दो एक है बिल्डिंग, ठीक है, उसमें दो रूम हो गए, तो एक ऑफिसर यहाँ पर आपका जीडी ले रहा है, एक ऑफिसर यहाँ पर, दो दो बैच जाते रहते हैं, ठीक है। कई सेंटर में तीन भी होते हैं, तो इस हिसाब से जाते रहते हैं। आपके अलग टॉपिक आ गया, कई बार सेम भी आ जाता है, ऐसे ऐसे अलग अलग टॉपिक होते हैं, ठीक, तो चल रहा होता है। तो उसके हिसाब से हो गया ग्रुप डिस्कशन को आपको भेज दिया जाता है। फिर आप जैसे आप सीट पर आकर अगर बैठ गए अपनी पर, उसके बाद आपका रिजल्ट अनाउंस किया जाता है। जैसे इतने बच्चों ने जैसे जीडी दिया, ठीक है, तो उसका रिजल्ट बनाने में थोड़ा टाइमिंग लग जाता है उनको, ठीक है। सब कुछ लिस्ट भी बना रहे होते हैं, उस हिसाब से फॉर्म भी बना रहे होते हैं उसको मेडिकल के लिए, तो इस हिसाब से रिजल्ट तो वो हाथों हाथ बना देते हैं। उस टाइम उनको पता रहता है कौन पास हुआ है कौन फेल, लेकिन जैसे वो फॉर्म वगैरह बनाते हैं मेडिकल के लिए तो उनमें टाइमिंग लग जाता है, ठीक है उनको, तो इसलिए चार से पाँच बज जाते हैं आपको रिजल्ट अनाउंस होने में। जैसे आपने जीडी दिया बारह से एक बजे, ठीक है, और रिजल्ट आएगा आपका चार से पाँच के बीच में, कभी भी आ जाए, ठीक है, कई बार लेट भी हो जाता है, ठीक। तो आपको रिजल्ट अनाउंस कर दिया चार से पाँच बजे के बीच में कभी भी। अगर आप पास हो जाते हैं, ठीक है, अगर आप जीडी में पास हो गई तो आपका चेस्ट, जैसे सीन क्या होता है, जैसे मैं जोधपुर का बता देता हूँ, जैसे ये दो हैंगर है, ठीक है, ये फर्स्ट है ये सेकंड है। सबसे पहले आपको यहाँ बैठा दिया जाता है, जीडी वाले बच्चे सभी यहाँ बैठे होते हैं, कौन पास कौन फेल किसी का नहीं पता होता। फिर आपका चेस्ट नंबर बोला जाता है, ठीक है, तो आधे बंदे चेस्ट नंबर बोले इसमें आ गए, ठीक है। तो सीन क्या होता है कि अब दोनों में कन्फ्यूजन होता है कि ये पास है ये पास, लेकिन जोधपुर सेंटर में ये होता है कि जैसे इसमें जो है चेस्ट नंबर बोले उसमें इसमें बैठा दिया गया है, ठीक है, इसमें तो वो फेल स्टूडेंट फेल होते हैं जीडी में, ठीक है। और इनको जो इधर वाले हैंगर वाले हैं इनको कॉन्ग्रेट्स बोल दिया जाता है, ठीक है, और मेडिकल फॉर्म दे दिया जाता है कि अब आप मेडिकल फॉर्म भरो, मेडिकल फॉर्म फिलअप करो, आपका कहाँ है जैसलमेर देना है कहाँ देना है, वो सीन मेडिकल फॉर्म भरवा लेते हैं और उन बच्चों को फिर घर भेज दिया जाता है, रोते हुए कैसे भी जाओ लेकिन कुछ देखा नहीं जाता, तो वो सीन होता है, ठीक है। ये सीन होता है airforce group phase two का कंप्लीट। उसके बाद आप अबाउट अगर आप पास हो जाते हो तो लगभग सात बजे तक फ्री हो जाते हो, कई बार लेट भी हो सकता है।
मैक्सिमम सात होता है, कई सेंटर थोड़ा लेट होता है, ठीक है। तो ये था airforce group discussion का। और रिव्यू क्या होता है, जैसे सब की हर बार अलग अलग होता है, ठीक है, हर बार अलग अलग रिव्यू होता है। जैसे मोस्टली क्या होता है कि जैसे मैं बता देता हूँ टू दिसंबर टू थाउजेंड नाइनटीन का, ठीक है, जैसे ये मेरा दिया हुआ है, ठीक है, तो इसका बता देता हूँ मैं क्या था, क्या सीन था। और इसका जैसे कि सीन मैं बता देता हूँ, सबसे पहले हुआ क्या था कि जैसे रेस हुई थी जिसमें तीस से चालीस बंदे आउट थे और दो सौ पिचासी बंदों की, टू एट्टी फाइव बंदों की रिपोर्टिंग थी, ठीक है। उसके बाद क्या था कि तीस से चालीस बंदे रेस में आउट हो गए थे। उसके बाद एस आर टी में केवल तीन बंदे निकले थे, ठीक है। एस आर टी में डी एफ टी में कोई नहीं निकला, एस आर टी में तीन बंदे आउट हुए थे। उसके बाद क्या हो गया, एस आर टी में तीन बंदे आउट होने के बाद ग्रुप डिस्कशन हुआ। जैसे एक तो टॉपिक था पॉवर्टी था, और एक टॉपिक उस दिन चल रहा था कैशलेस इंडिया, ठीक है, कैशलेस इंडिया और मोबाइल होने, ये तीन टॉपिक चल रहे थे उस दिन, और इंडियन रेलवे भी चल रहा था। तो वो मेरे आया था पॉवर्टी, जिसमें कि हमारे ग्रुप में लिया गए थे पाँच बंदे, ठीक है, पाँच बंदे लिए गए थे। मेरे चेस्ट नंबर सिक्सटीन थे, ठीक, मैं पास था, ठीक। तो ऐसे था, ये सीन था airforce group discussion में। तो यहाँ से फाइनल एट्टी फाइव बंदों को, ठीक है, एट्टी फाइव बंदों को मेडिकल फॉर्म बनाया गया था टू एट्टी फाइव में से। तो ये हमारा था, लेकिन उस टाइम बहुत हार्ड था। मेरे पंद्रह में से हमारे ग्रुप में पाँच बंदों को लिया गया था, हम पाँच बंदों को, ठीक है। तो ये सीन था। तो ऐसे होता है, मैं उस दिन का रिव्यू दे दिया। वैसे हर बार डिपेंड करता है किसने पास किए, कितने लेने हैं। और जो हमारे पंद्रह ग्रुप में जो बैच थे वो दस बिल्कुल भी नहीं, मतलब बोले थे लेकिन इतना अच्छा नहीं बोले थे, इसकी वजह से आउट हुए थे। ऐसा नहीं है कि आप आउट हो जाओगे, अगर आपने मेहनत की है तब बिल्कुल पास हो गए, ठीक है। तो ये सीन था। तो आप दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो भी फेज़ टू देने जा रहे हैं, ठीक। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऐसी वीडियो आती रहेंगी आपके लिए, ठीक है। That's it, thank you, bye.